जी हाँ फ्रेंड्स आपने बिल्कुल सही सुना SBI ने मुझे 8 लाग का PAPL loan offer किया है अब मैं आपको live demo बताऊँगा कि किस तरीके से मैंने वो offer avail किया PAPL loan आप जानते हो यह instant credit loan होता है मतलब आपको किसी तरह का कोई documentation, branch visit किसी तरह का कोई भी formalty नहीं करनी होती loan avail किया और आप भी avail कर सकते हैं आपके सामनी you know app open हो रखिया आप देख सकते हैं मुझे message आजा हुआ है कि 8 लाग का मुझे loan मिल रहा है मुझे avail now की button पे click करना है उसके बाद system मुझे अगली screen पे ले जाएगा आप देख सकते हैं loan का amount मैं loan का amount कम जादा कर सकता हूँ उसके accordingly मेरी EMI change हो जाएगी मैं इसके अन्मेर अपना tenure भी change कर सकता हूँ आप देख सकते हैं tenure change कर सकता हूँ अब मैं तब पूरी चीज़े set कर लूगा तो उसके बाद मैं next की button पे click कर सकता हूँ जैसे मैं 25 हर का loan avail कर रहा हूँ आठ महीने के लिए मेरी EMI 3255 के आएगी next की button पे click करूँगा मैं फिर मुझे EMI की date चूज करनी है यानि कि ऐसी कोई date जिससे मैं अपनी EMI payment करना हूँ मुझे उस date को मुझे choose कर लेना है मैं accordingly change कर सकता हूँ फिर उसके बाद मैं next की button पे click कर दूँगा next की button पे click करने के बाद system आगे बढ़ेगा system एक बार मुझे एक terms and condition दिखाएगा जो की जिन पर की मुझे agree होना पड़ेगा अगर मुझे loan लेना है अब date देख सकते है 8 January 2022 यानि कि आज की date है ये ये सारी terms and condition स्क्रॉल करने के बाद मुझे I have read terms and condition understand उस पे click करना है और confirmation की button पे click कर देना है confirmation की button पे click करने के बाद system आपको दिखा देगा कि आपका loan amount 25,000 का है 8,000 tenure है EMI 23,257 रुपय है processing fees nil है और दो फरवरी से मेरी EMI स्टार्ट होगी अब मेरे mobile पर एक OTP आएगा मैं OTP यहाँ पर enter कर दूँगा OTP एंटर करने के बाद मैं submit की button पर click कर दूँगा उसके बाद system एक message reflect करेगा कि मुझे ये loan मिल चुका है आप देख सकते हैं system अब आगे बढ़ेगा यहाँ पर मेरे सामने congratulations का message आ चुका है इसके अंदर लिखा है कि मेरे saving account में 25,000 रुपे deposit जल्दी हो जाएंगे अब मैं मेरे saving account के statement पे चला जाता हूँ जहाँ पर मुझे पता चल जाएगा कि 25,000 रुपे किस तरीके से मेरे account में आए है आईए मैं आपको अगली screen पे ले चलता हूँ या accounts में जाईएगा accounts में जो मेरा 165 वाला account number है मैं उस पे click करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह 25,000 रुपे का credit मेरे account में आया है 8 January 2022 को इस तरीके से मेरा यह loan sanction हो गया और बहुत आसान है योनो PAPL लेना Friends अगर आपको PAPL का loan offer नहीं हो पा रहा है तो निराज मत होईए True Balance FH इसके माधियम से आप 50,000 रुपे तक का loan ले सकते हैं इसका मैंने description box में link दिया हुआ है आप बहाँ से इसको download कर सकते हैं तो Friends मुझे उमीद है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया प्लीज मेरा वीडियो आप अपने WhatsApp ग्रूप पे शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें banking related informations के लिए धन्यवाद Friends